हेलो गाइस, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel GS from basics में। और आज हम लेके आए हैं weekly current affair 13 June से लेकर 18 जून तक के सभी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन जो हमने वीक में पूरे कवर किए थे, उन्हीं की हम बात करेंगे स्टार्टिंग से। तो स्टार्टिंग से हमारे जितने भी क्वेश्चन थे हम सभी की बात कर लेंगे, जो भी हमारे मेन मेन होंगे और उनके फैक्ट्स के बारे में भी हम डिस्कस करेंगे। तो चलिए शुरू करते हैं हमारी आज की वीडियो। तो आज का हमारा पहला क्वेश्चन है, 9 जून 2022 को किस राज्य या केंद्र शासित प्रदेश में सूफी उत्सव का आयोजन किया गया? तो सूफी उत्सव का आयोजन ये किया गया है हमारा जम्मू एंड कश्मीर में, यानी ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है अगला, जून 2022 में जारी वैश्विक सतत विकास रिपोर्ट 2022 में भारत कौन से स्थान पर रहा है? तो भारत रहा है 121वें स्थान पर, तो ऑप्शन नंबर सी इसका राइट आंसर। नेक्स्ट है, चर्चा में रहा दा विंची मिशन का संबंध किससे है? तो दा विंची मिशन है हमारा नासा का, और किसके लिए किया था इन्होंने? शुक्र ग्रह के लिए किया था। नेक्स्ट अगला, हाल ही में ड्रोन नीति तैयार करने वाला देश का पहला राज्य कौन सा बना है? तो ड्रोन नीति तैयार करने वाला बना है हमारा हिमाचल प्रदेश, ऑप्शन हमारा डी इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, लोकतंत्र के स्वर और द रिपब्लिक एथिक्स किस भारतीय व्यक्ति के चुनिंदा भाषण है? तो ये भाषण है हमारे राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद जी के, ऑप्शन नंबर ए। नेक्स्ट है, चौवालीसवें शतरंज ओलंपियाड का शुभांकर क्या है? तो इसका शुभांकर है थम्बी। और ये जो हमारा ओलंपियाड है ये पहले हो रहा था रूस के मॉस्को में, लेकिन अब ये होगा भारत के चेन्नई में, तो ये इसी वजह से और ज्यादा इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो इसका शुभांकर क्या है? थम्बी। नेक्स्ट है, केंद्र सरकार ने विभिन्न पुरस्कारों की नामांकन प्रक्रिया को पारदर्शी बनाने एवं जन भागीदारी सुनिश्चित करने के लिए किस पोर्टल की शुरुआत की है? तो राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टल, ऑप्शन हमारा ए हो जाएगा। तो जितने भी पुरस्कार वगैरह होंगे सब इसी के माध्यम से उन्हीं में नामांकन होगा और उसी के माध्यम से चुने जाएंगे, तो एक ही पोर्टल बनेगा, राष्ट्रीय पुरस्कार पोर्टल। नेक्स्ट अगला, हाल ही में किस देश में डिजिटल इलेक्ट्रॉनिक्स के लिए दुनिया का पहला राइट टू रिपेयर कानून पारित किया गया है? तो हमारा ऑप्शन डी अमेरिका में किया गया है ये कानून राइट टू रिपेयर का। नेक्स्ट है, हाल ही में अंकटाड द्वारा जारी विश्व निवेश रिपोर्ट 2022 में कौन सा देश वर्ष 2021 में एफडीआई का शीर्ष प्राप्तकर्ता बना रहा? तो कौन है ये हमारा अमेरिका पहले नंबर पे, दूसरे पे चीन, तीसरे पे हांगकांग और भारत हमारा है सातवें नंबर पर। नेक्स्ट अगला, हाल ही में किस भारतीय को अंतर्राष्ट्रीय मुद्रा कोष के एशिया प्रशांत क्षेत्र का निदेशक बनाया गया है? तो ये हमारे बने हैं कृष्णा श्रीनिवास। नेक्स्ट, प्रतिवर्ष बाल श्रम निषेध दिवस कब मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 12 जून को। नेक्स्ट अगला, 10 जून 2022 को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहां पर भारतीय राष्ट्रीय अंतरिक्ष संवर्धन और प्राधिकरण केंद्र के मुख्यालय का उद्घाटन किया है? तो ये कहाँ किया है? ये किया है हमारा अहमदाबाद, ऑप्शन ए इसका राइट आंसर। नेक्स्ट, हाल ही में कौन सा देश भांग को वैध बनाने वाला पहला एशियाई देश बन गया है? तो पहला एशियाई देश बना है हमारा Thailand, option number D. Next है, हाल ही में जानवरों के लिए विकसित किया गया देश के पहले कोविड रोधी टीके का नाम क्या है? तो इसका नाम है एनोकोवैक्स। नेक्स्ट अगला, सागरमाला यंग प्रोफेशनल स्कीम किस मंत्रालय से संबंधित है? तो सागरमाला है तो सागर मतलब बंदरगाह, जहाज रानी और जल मंत्रालय से संबंधित है। नेक्स्ट है, नेक्स्ट है हमारा 10 जून 2022 को किस जिला प्रशासन द्वारा नन्ही परी कार्यक्रम शुरू किया गया? तो यह है हमारा उत्तर पश्चिम दिल्ली में शुरू किया गया। मतलब अगर कोई भी छोटा बच्चा होता है या लड़की होती है तो उसके लिए जितने भी डॉक्यूमेंट वगैरह बनवाए जाएंगे वो सब एक ही जगह अवेलेबल हो जाएंगे, और यही हमारी क्या योजना है, नन्ही परी कार्यक्रम, और दिल्ली में ये शुरू हुआ है। नेक्स्ट है, 11 जून 2022 को केंद्रीय वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने कहां पर स्थित राष्ट्रीय सीमा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय को समर को राष्ट्र को समर्पित किया है? तो हमारा एक सीमा शुल्क और जीएसटी संग्रहालय कहाँ बना है? ये बना है गोवा के पणजी में, तो ऑप्शन बी हमारा इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट, हाल ही में किस देश की स्पेस एजेंसी ने चंद्रमा का सबसे विस्तृत नक्शा, नक्शा तैयार किया है? तो ये करा है चीन ने। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे मनरेगा लोकपाल नियुक्त किया गया है? तो ये किया गया है एन जे ओझा को, ऑप्शन नंबर बी हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट है, हाल ही में संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद के अस्थायी सदस्य के रूप में पांच देश 2023-24 के कार्यकाल के लिए चुने गए हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक शामिल नहीं है? तो भारत इसमें हमारा शामिल नहीं है। भारत की जगह आ गया है जापान, और जापान के अलावा एक और है हमारा स्विट्जरलैंड, और बाकी तीन है हमारे इक्वाडोर, माल्टा, मोजाम्बिक, ये तीन है, और भारत के स्थान पर जापान आया है और इसके अलावा एक स्विट्जरलैंड। तो ये हमारे पांच देश हैं इसमें। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष विश्व रक्तदाता दिवस कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 14 जून को, और 14 जून को ही क्यों मनाया जाता है? क्योंकि इस दिन कार्ल लैंडस्टीनर का जन्मदिन होता है। नेक्स्ट है अगला, 12 जून 2022 को किसने दुनिया के सबसे दूसरे लंबे समय तक राजगद्दी संभालने का रिकॉर्ड बनाया है? तो ये बनाया है हमारा एलिजाबेथ द्वितीय ने, तो ऑप्शन हमारा 20 का राइट आंसर है। इनसे पहले हमारे थाईलैंड के राजा थे भूमिबल अदुल्यादेज, और अगर बात आती है तीसरे नंबर पे थे हमारे लुई चौदहवें। तो अभी अगर देखा जाए दूसरे कौन है, तो दूसरी हमारी एलिजाबेथ जो ब्रिटेन में है, और ब्रिटेन में इन्होंने 70 साल तक राज किया है। नेक्स्ट है, कौन सा देश उन्नीसवां शांग्रीला डायलॉग एशिया सुरक्षा शिखर सम्मेलन का मेजबान है? तो यहाँ अगर बात आती है ऑप्शन नंबर डी हमारा सिंगापुर इसका राइट आंसर है। यहाँ पर शंग्रीला डायलॉग की शुरुआत की गई। नेक्स्ट, 12 जून 2022 को कौन विश्व युवा चैंपियनशिप 2022 में स्वर्ण पदक जीतने वाले पहले भारतीय भारोत्तोलक बन गए हैं? तो ये हमारे बने हैं गुरु नायडू सेनापति। तो ऑप्शन ए हमारा इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट, 13 जून 2022 को जारी राष्ट्रीय ई गवर्नेंस सेवा वितरण मूल्यांकन 2021 रिपोर्ट के दूसरे संस्करण में केंद्र शासित प्रदेश में कौन शीर्ष पर है? कौन शीर्ष पर है? यहाँ पर अगर देखा जाए तो जम्मू कश्मीर हमारा शीर्ष पर है यूटी में। और अगर बात आती है हमारे नॉर्मल राज्यों में तो दो कैटेगरी हैं, ए और बी में। ए में है हमारा केरल और बी में हमारा उड़ीसा। और अगर हम बात करें नॉर्थ ईस्ट में तो नॉर्थ ईस्ट में है नागालैंड। नेक्स्ट है, हाल ही में किसे प्रसार भारती के मुख्य कार्यकारी के रूप में अतिरिक्त प्रभार दिया गया है? तो ये जो प्रभार दिया गया है ये दिया गया है मयंक कुमार अग्रवाल को। ऑप्शन ए हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट है अगला, हाल ही में किस भारतीय राज्य ने सुरक्षा मित्र परियोजना वाहन निगरान प्रणाली की शुरुआत की है? तो ये शुरुआत किसने की है? ये की है केरल ने। ऑप्शन हमारा बी इसका राइट आंसर है केरल। नेक्स्ट है अगला, हाल ही में किसे डिजिटल वैक्सीन के लिए अमेरिकी पेटेंट ऑफिस से दुनिया का पहला पेटेंट दिया गया है? तो डिजिटल वैक्सीन के लिए पेटेंट मिला है और किसको मिला है? भार्गव श्री प्रकाश को। तो ऑप्शन भी हमारा right answer. Next, web browser Internet Explorer को कब बंद कर दिया जाएगा? ये हमारा 15 जून 2022 को बंद कर दिया जाएगा, क्योंकि अब इसका यूज कोई भी नहीं करता है, तो माइक्रोसॉफ्ट इसे 15 तारीख को बंद कर देगा। नेक्स्ट, खेलो इंडिया युवा खेल 2021 में कौन सा राज्य पदक तालिका में शीर्ष पर रहा? तो खेलो इंडिया युवा गेम हुए थे हरियाणा के पंचकुला में और हरियाणा ही पदक तालिका में शीर्ष पर है, यानी कि ऑप्शन ए हमारा इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, राष्ट्रीय बाल अधिकार संरक्षण आयोग एनसीपीसीआर द्वारा बाल श्रम उन्मूलन सप्ताह दिवस मनाया जा रहा है। तो हमने देखा था बाल श्रम दिवस जो था हमारा 12 तारीख को था और 12 तारीख से ही शुरू हो रहा है, तो 12 से लेकर 20 तारीख तक ये हमारा पूरा सप्ताह मनाया जाएगा। नेक्स्ट है, 13 से 24 जून 2022 तक भारत और किस देश के बीच में 38वीं समन्वित गश्त कॉर्पोरेट का आयोजन अंडमान सागर और मलक्का जल डमरू मध्य में किया जा रहा है? तो ये किसमें किया जा रहा है? यहाँ पर अगर बात आती है ये किया जा रहा है इंडोनेशिया। इससे पहले जो हमारा हुआ था, इससे पहले अगर हम बात करें तो इससे पहले हुआ था हमारा ये बांग्लादेश के साथ, लेकिन अब जो हो रहा है ये हो रहा है इंडोनेशिया के साथ। नेक्स्ट है अगला, हाल ही में किस देश की रबाब फातिमा को संयुक्त राष्ट्र का अवर महासचिव नियुक्त किया गया है? तो ये हमारी है बांग्लादेश की, और बांग्लादेश की पहली महिला है जो इंटरनेशनल लेवल पर किसी पद पर पहुंची है। नेक्स्ट है अगला, 16-17 जून 2022 को मुख्य सचिवों का पहला राष्ट्रीय सम्मेलन कहाँ आयोजित किया जाएगा? ये सम्मेलन हमारा होगा धर्मशाला में, तो ऑप्शन बी इसका राइट आंसर है धर्मशाला। नेक्स्ट है, हाल ही में देश भर में किसी भी एटीएम से रुपए संचालित कार्ड का उपयोग करके नगद निकासी शुरू करने वाला पहला आरबीआई लाइसेंस प्राप्त प्रीपेड पेमेंट इंस्ट्रूमेंट पीपीआई बन गया है। तो कौन बना है? ओमनी कार्ड बना है और ये रुपे कार्ड से संबंधित है। नेक्स्ट है, हाल ही में कौन भारत के चौहत्तरवें ग्रैंड मास्टर बने हैं? तो ग्रैंड मास्टर जो चौहत्तर में बने हैं वो बने हैं हमारे राहुल श्रीवास्तव और तिहत्तर में थे हमारे भारत सुब्रमण्यम। और अगर हम बात करें पहले कौन है भारत के, तो पहले हैं आनंद विश्वनाथन। और दूसरे अगर हम बात करें कि पहली महिला कौन है, तो पहली महिला ग्रैंड मास्टर जो है वो है Vijay Lakshmi. Next, BIMSTEC technology transfer facility की स्थापना कहाँ की जाएगी? ये हमारी कोलंबो में की जाएगी और कोलंबो हमारा कहाँ है? श्रीलंका में। नेक्स्ट है, 13 जून 2022 को जारी सिपरी ईयर बुक 2022 रिपोर्ट के अनुसार किस देश के पास सबसे ज्यादा परमाणु हथियार हैं? तो सबसे ज्यादा परमाणु हथियार है रूस के पास, उसके बाद है अमेरिका, फिर है चीन और तीसरे चौथे नंबर पर है फ्रांस। और अगर बात करें भारत की तो भारत हमारा आता है सातवें स्थान पर। नेक्स्ट है, हाल ही में किसने दीव में पश्चिमी क्षेत्रीय परिषद की पच्चीसवीं बैठक की अध्यक्षता की है? तो ये हमारे केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह जी द्वारा की गई है, ऑप्शन नंबर सी। नेक्स्ट है, अग्निपथ योजना के संदर्भ में कौन सा कथन सही नहीं है? 14 जून 2022 को केंद्रीय मंत्रिमंडल ने इसको मंजूरी दी है, बिल्कुल सही है। इसके तहत युवा तीन साल की अवधि के लिए सेना में शामिल होंगे, तो तीन नहीं होंगे, ये चार के लिए होंगे, तो इसी वजह से ये हमारा ऑप्शन बी इसका जो हो जाएगा आंसर। भर्ती के लिए आयु 17 से 24, साढ़े सत्रह से 21 वर्ष होनी जरूरी है, तो ये भी हमारा क्या है, बिल्कुल सही है। नेक्स्ट है हमारा अगला, प्रतिवर्ष विश्व बुजुर्ग दुर्व्यवहार जागरूकता दिवस कब मनाया जाता है? तो ये जो मनाया जाता है ये हमारा जितने भी बुजुर्ग व्यक्ति होते हैं उन सभी के लिए कि उनके साथ में कोई भी दुर्व्यवहार ना हो उसके लिए मनाया जाता है। और ये कब मनाते हैं? ये मनाते हैं 15 जून को, तो ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर। नेक्स्ट है, 14 जून 2022 को नीरज चोपड़ा ने कितने मीटर भाला फेंककर नया राष्ट्रीय रिकॉर्ड बनाया है? तो पहले इनका रिकॉर्ड था एट सेवन पॉइंट हमारा फाइव एट का, लेकिन अब इन्होंने अपना रिकॉर्ड तोड़ दिया है और अब इन्होंने कितनी दूर फेंका है, eight nine point three zero metre. तो अपना ही रिकॉर्ड तोड़ दिया है और उन्होंने एक नया रिकॉर्ड बना लिया है eighty nine point three zero metre का। और कहाँ पर? फिनलैंड में बनाया है। फिनलैंड में एक गेम हो रहा है पावो नूरमी गेम्स, तो वहां पर इन्होंने ये नया रिकॉर्ड बनाया है और वहां ब्रॉन्ज मेडल हासिल किया है।
नेक्स्ट है, चर्चा में रहा रामसे हंट सिंड्रोम प्रभावित करता है, तो ये तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है। और अभी हमारे एक हमारे सिंगर हैं, तो इंग्लिश सिंगर हैं जो हमारे जस्टिन बीबर, उन्हें ये सिंड्रोम हुआ है और ये तंत्रिका तंत्र को प्रभावित करता है और इससे अस्थायी रूप से लकवा हो जाता है। नेक्स्ट, भारत का पहला डिस्प्ले फैब किस राज्य में स्थापित किया जाएगा? तो डिस्प्ले फैब मतलब जितने भी मोबाइल फोन, लैपटॉप, टीवी वगैरह उनकी स्क्रीन जो बनेगी वो बनेगी यहीं पर, और ये कहां पर स्थापित हो रहा है? तेलंगाना में। ऑप्शन डी हमारा राइट आंसर। हाल ही में किस राज्य में सुजल योजना की शुरुआत की गई है? तो सुजल योजना हमारी हरियाणा में शुरू की है और हरियाणा में पंचकुला में ये पायलट प्रोजेक्ट के रूप में शुरू करी है यहाँ के सीएम मनोहर लाल खट्टर ने। और इस योजना में जो पानी है, पानी का वेस्ट रोका जाएगा और पानी के वेस्ट के रोकने के लिए जितने भी अधिकारी होंगे वो निगरानी रखेंगे। नेक्स्ट है, 16-17 जून 2022 को आसियान देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक की मेजबानी कौन सा देश करेगा? तो आसियान में अगर देखा जाए भारत शामिल नहीं है, लेकिन फिर भी भारत इसकी क्या कर रहा है, मेजबानी कर रहा है और भारत के नई दिल्ली में इसकी बैठक होगी। तो इसका आंसर है भारत, ऑप्शन ए। नेक्स्ट है, 14 से 16 जून तक किस राज्य में रज महोत्सव मनाया जा रहा है? तो रज महोत्सव हमारा उड़ीसा में मनाया जा रहा है और जो रज महोत्सव है ये हमारा धरती माँ को समर्पित होता है। नेक्स्ट है, हाल ही में नरेंद्र मोदी ने कहां पर संत तुकाराम शिला मंदिर का उद्घाटन किया है? तो कहाँ किया है? ये किया है देहू पुणे में। ऑप्शन नंबर ए इसका राइट आंसर है। भारत का सबसे बड़ा तेल आपूर्तिकर्ता देश कौन सा है? तो ये हमारा भारत का जो है वो है इराक, पहले नंबर पे, दूसरे पे है रूस। नेक्स्ट है अगला, बीडब्ल्यूएफ इंडोनेशिया मास्टर्स 2022 में किसने पुरुष एकल का खिताब जीता है? तो ये इंडोनेशिया मास्टर जो है वो बैडमिंटन का है और बैडमिंटन में अगर देखा जाए किसने पुरुष एकल खिताब जीता है? विक्टर एक्सेसेज ने जीता है। और अगर महिलाओं में बात करो तो चीन की चैन यूफेई है, उन्होंने जीता है। नेक्स्ट है, प्रतिवर्ष वैश्विक पवन दिवस या ग्लोबल विंड डे कब मनाया जाता है? तो ग्लोबल विंड डे हमारा इसलिए मनाया जाता है ताकि मतलब जो पवन ऊर्जा है उसको हम यूज कर सकें, क्योंकि पवन ऊर्जा हमारी नवीकरणीय ऊर्जा का स्रोत होता है। तो ये कब मनाया जाता है? ये मनाया जाता है 15 जून को। नेक्स्ट, 14 जून 2022 को भारत गौरव योजना के तहत भारत की पहली निजी ट्रेन कहां संचालित की गई है? तो भारत गौरव योजना जो आई थी वो आई थी हमारी नवंबर 2021 में और इसी के तहत एक निजी ट्रेन चलाई जाएगी। ये चलाई जाएगी कोयम्बटूर उत्तर से साई नगर शिरडी। कोयम्बटूर पड़ता है तमिलनाडु में और शिरडी पड़ता है हमारा कहाँ? ये पड़ता है हमारा महाराष्ट्र में। तो कोयम्बटूर से लेकर शिरडी तक। नेक्स्ट है अगला, 15 जून 2022 को भारत ने पृथ्वी टू बैलिस्टिक मिसाइल का सफल परीक्षण किया है। यह है तो पृथ्वी जो है वो सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल है, यानी ऑप्शन सी हमारा राइट आंसर है, सतह से सतह पर मार करने वाली मिसाइल। नेक्स्ट, चर्चा में रहा आई टू you to समूह में कौन सा एक देश शामिल नहीं है? तो कौन सा देश इसमें शामिल नहीं है? इसमें अगर देखा जाए यूक्रेन शामिल नहीं है, बाकी तीनों देश हमारे शामिल हैं। और इन तीन के अलावा एक और है हमारा एक्स्ट्रा, संयुक्त अरब अमीरात। तो संयुक्त अरब अमीरात, भारत, इजराइल और अमेरिका आई टू you to समूह में क्या है, शामिल है। नेक्स्ट है अगला, 15 जून 2022 को जारी वैश्विक प्रतिस्पर्धात्मक सूचकांक 2022 में भारत ने कौन सा स्थान हासिल किया है? तो भारत का कौन सा स्थान है? ये हमारा सैंतीसवां स्थान है, यानी ऑप्शन बी हमारा इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है अगला, 15 जून 2022 को स्टील स्लैग के उपयोग से निर्मित पहली सिक्स लेन वाली राजमार्ग सड़क का उद्घाटन कहाँ किया गया है? तो ये गुजरात के सूरत में किया गया है, यानी ऑप्शन सी हमारा इसका राइट आंसर है। और ये जो हमारी नॉर्मल सड़कें होती हैं उनसे लगभग थर्टी परसेंट सस्ती है। तो इसका आंसर है सी, सूरत। सूरत में स्टील स्लैग की सड़क बनी है। नेक्स्ट है, 16 जून 2022 को अंतर्राष्ट्रीय साक्षरता उत्सव उन्मेष कहाँ शुरू हुआ है? तो ये कहाँ शुरू हुआ है? ये हमारा शिमला में शुरू हुआ है और ये भारत का पहला है और देश का पहला होने के साथ साथ ये सबसे बड़ा भी है। नेक्स्ट है, किस भारतीय मूल की भौतिक विज्ञानी को अमेरिका के White House Office of Science and Technology OSTP के निदेशक के रूप में नामित किया जाएगा? तो किसे नामित किया जाएगा? ऑप्शन सी हमारा आरती प्रभाकर। नेक्स्ट है, हाल ही में जारी एक अधिसूचना के अनुसार 5G spectrum की नीलामी कितने वर्ष के लिए की जाएगी? तो ये जो नीलामी होगी ये 20 वर्षों के लिए होगी, तो ऑप्शन बी हमारा इसका राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्नलिखित में कौन सा देश अनिवार्य मृत्युदंड समाप्ति केस पर सहमत हुआ है? तो कौन सा देश है? ये मलेशिया है और मलेशिया कहता है कि मृत्युदंड अगर अनिवार्य है तभी दिया जाए, वरना ना दिया जाए। तो ये सभी हमारे पूरे वीक के करंट अफेयर थी, तो इन पे आप दोबारा इनका रिवीजन करें। और ये हमारा क्विक रिवीजन क्लास थी, तो यहाँ पे हमने जल्दी से इन्हें सभी क्वेश्चंस को कवर किया। और अगर वीडियो अच्छी लगे तो प्लीज वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें और चैनल को सब्सक्राइब करें। और आप हमारी PDF File हमारे telegram ग्रुप या फिर हमारे जो डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिंक दिया हुआ है वहां से और हमारे Whatsapp Group से भी डाउनलोड कर सकते हैं। Thank you guys.